स्वागत है आप लोग का NCERT zone में। इसमें हम lucents gk का सीरीज डिस्कस कर रहे हैं। तो इसमें लूसेंट का दो तीन सीरीज ऑलरेडी डिस्कस कर हो चुका है, आप देख सकते हो सेम playlist में है, लेकिन एक लाइन से मिलेगा आपको। सबसे पहले आपको केमिस्ट्री मिलेगा, फिर फिजिक्स, फिर मॉडर्न हिस्ट्री, फिर एंशिएंट हिस्ट्री का कुछ टॉपिक है। तो अभी हम Geography वाला सीरीज कंप्लीट कराने का ट्राई कर रहे हैं और Geography के साथ एंशिएंट हिस्ट्री भी मैं ट्राई सोच, सोच रहा हूँ कि उसको भी स्टार्ट कर लूँ साथ के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें हम कुछ वीडियो पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, तीन वीडियो ऑलरेडी आ चुका है जिसमें हम लूसेंट के बारे में बेसिक Geography के बारे में बेसिक जानकारी, जैसे यूनिवर्स के बारे में हमने हम डिस्कस कर चुके हैं, स्टार के बारे में, Solar system, यूनिवर्स का फॉर्मेशन कैसे हुआ, उसके अलावा सन के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, planet, क्लासिफिकेशन ऑफ planet, और उसके अलावा हम डिस्कस कर चुके हैं कुछ planet के बारे में जैसे मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, moon, उसके बाद moon के अलग अलग टाइप जो है super moon, blue moon, blood moon, lunar tetrad, उसका चंद्रयान वन, चंद्रयान टू। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune और प्लूटो को क्यों हटा दिया गया, कि क्या क्राइटेरिया था और प्लूटो का नया नाम क्या है और प्लूटो अब किस कैटेगरी में है, वो डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा कुछ फैक्ट्स हम डिस्कस करेंगे जो कि ओवरऑल जितने हम डिस्कस किए हैं, जितने भी planet के बारे में, उसका एक जगह इकट्ठा आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कहाँ तक हम आ चुके हैं, यूनिवर्स कर चुके हैं, गैलेक्सी, इसका पार्ट कर रहे हैं, Solar system. दो वीडियो इस, इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगी। इसके अलावा एक Solar system का छोटा छोटा पार्ट है जो कि एस्ट्रॉयड, मेट्रॉइड्स, उसके बाद मेट्रॉइड, कॉमेट और ये सब डिस्कस करेंगे, नेबुला वगैरह, कॉन्स्टेलेशन, स्टार, गैलेक्सी, इस सब के बारे में डिस्कस कर लेंगे। और नेक्स्ट वीडियो से हमारा स्टार्ट हुआ the earth shape and size. तो दो वीडियो और एक अभी वाली वीडियो, एक और वीडियो लगेगा Solar system में, उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे अर्थ का शेप एंड साइज। तो चलिए शुरू करते हैं। एक और चीज़, आप फेसबुक से जुड़ सकते हो, Insta पे कुछ भी क्वेरी भेज सकते हो कि क्या चाहिए आपको, क्या क्या मैं चेंज करूँ, इसमें कुछ बदलाव लाऊं। उसके अलावा आप इस Blog पे जा सकते हो आप, अगर आपको pdf चाहिए तो। और इस Blog पे आपको सीरियल वाइज पूरा वीडियो भी मिल जाएगा। उसके अलावा आप कंट्रीब्यूट भी कर सकते हो अगर आपका मन हो तो, गूगल और Paytm पे। तो चलिए देखो हम क्या किस किस planet के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ और अर्थ के अर्थ के सैटेलाइट जो नेचुरल सैटेलाइट है उसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे प्लूटो को क्यों हटा दिया गया, क्या क्राइटेरिया होता है, कौन हटाने हटाने का काम या किसी का नेमिंग का जो काम होता है, किसी का नाम देने का, जो भी हम डिस्कवरी करते हैं, फिर नाम देने की बारी आती है तो कौन बीच में, कौन सा इंस्टीट्यूशन बीच में आता है, वो सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद एक और वीडियो है जो छोटे छोटे आपको पता है, जैसे mars और जुपिटर के पीछे एस्ट्रॉयड बेल्ट, उसके बारे में, और मेट्रॉइड्स, कॉमेट और ये सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहला टॉपिक कौन सा है, इसमें mars. तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर दे रहा हूँ, क्लियर। देखो तो mars को हम अलग एक नाम देते हैं, mars को हम रेड प्लैनेट भी बोलते हैं, क्योंकि इस पे जो सॉइल है वो थोड़ा आयरन वाला है। आयरन आयरन आपको पता है थोड़ा रेडिश कलर का हो जाता है, इसलिए इसको रेड प्लैनेट भी बोलते हैं। और दो सैटेलाइट है इसका फेमस, जैसे फोइबेस और डेमोस, इसका दो सेट, सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट है, दो फेमस है। उसका जुपिटर, जुपिटर सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट है solar system का। जुपिटर सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट है, सबसे साइज की बात करें तो। और जुपिटर, जुपिटर को हम विंटर प्लैनेट भी बोलते हैं, क्योंकि इसका एवरेज टेम्परेचर होता है ना पूरे साल का बहुत कम होता है, जैसे minus one forty degree Celsius average बात करें तो बहुत ठंडा है, क्योंकि सन से बहुत ज़्यादा दूर है, तो यहाँ पे रहने की प्रोबेबिलिटी ऑलमोस्ट नील है। उसके अलावे एक और चीज़ इसमें देखते हैं, जैसे इसका हमने mars का हमने जैसे सैटेलाइट के बारे में डिस्कस किया, तो जुपिटर का भी सैटेलाइट है, जो कि जुपिटर का सैटेलाइट है जिसका नाम है गेनीमेड। गेनीमेड जो सैटेलाइट है, मतलब जुपिटर का moon है, हम ऐसे बोल सकते हैं, जुपिटर का जो moon है गेनीमेड, वो solar system का सबसे लार्जेस्ट सैटेलाइट है, मतलब सबसे लार्जेस्ट moon है किसका, solar system, पूरे solar system का। जितने प्लैनेट है सारे प्लैनेट पे जो जितने भी सैटेलाइट है उसमें सबसे ज़्यादा साइज का यही है गेनीमेड। एक और चीज़ जो आप बहुत बार देखते हो कि सबसे ज़्यादा सैटेलाइट किस प्लैनेट पे है, तो पहले था जुपिटर, लेकिन लेकिन अभी कुछ समय पहले, कुछ महीने पहले डिस्कवरी हुई है, तो सैटर्न के टोटल हो गए हैं 82 प्लस, इसके अभी 67, क्योंकि एक ही साथ 20 की डिस्कवरी हुई, तो पहले 62 थे, अब 82 हो गए। तो अब सबसे ज़्यादा सैटेलाइट किस में है, मतलब जितना सैटेलाइट जितना हमें पता है, ध्यान देना और भी हो सकते हैं, लेकिन हमें पता है 82, हमें पता है इसमें 70 से बिलो, 70 से कम ही पता है। तो जुपिटर में कम है सबसे ज़्यादा सैट, सैटेलाइट में, सब सबसे ज़्यादा सैटर्न में। सैटर्न जो ग्रह है उसके चारों तरफ आपको पता है, चारों तरफ एक सर्कुलर टाइप का रिंग है जो आइस कवर्ड डस्ट पार्टिकल से बना है, और ये इसके चारों तरफ रिवॉल्व करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सैटर्न है जब ब्राइट कॉन्सेंट्रिक रिंग, कॉन्सेंट्रिक का मतलब होता है सेम सेंटर पे, जैसे ये सैटर्न है और यहाँ पे रिंग है, रिंग सबके लिए सैटर्न सेंटर क्या हुआ, ये हुआ ना, तो सेम कॉन्सेंट्रिक रिंग पे घूमता है और इसमें आइस और आइस कवर होता है। ऑब्वियसली दूर है तो आइस ही होगा ना, क्योंकि सन से बहुत ज़्यादा दूर है।
टाइटन जो है, ध्यान देना, टाइटन इसका सबसे लार्जेस्ट सैटेलाइट है, टाइटन। और ड्रैगन फ्लाई जो एक मिशन है वो सैटर्न के लिए है, नासा का मिशन है। उसके बाद यूरेनस, यूरेनस जो कि है, जो अर्थ के रिस्पेक्ट में बात करें, वैसे तो अगर साइज के हिसाब से बात करें तो थर्ड नंबर पे आता है, सेकंड नंबर पे आता है आई थिंक, एक बार देख लेना, नहीं नहीं थर्ड नंबर पे आता है, क्योंकि सेकंड नंबर पे आता है सैटर्न। पहला कौन है? Jupiter, second Saturn, third Uranus, clear clear. Fourth Neptune, fifth कौन सा है? अर्थ। कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर अगर आप बताओ इनर प्लैनेट में सबसे लार्जेस्ट प्लैनेट कौन सा है, ये बताना आपको, क्लियर। यूरेनस जो है वो अर्थ से चार गुना बड़ा है और थोड़ा ग्रीनिश कलर का है, तो यूरेनस को हम ऐसा बोल सकते हैं ग्रीन प्लैनेट, ग्रीन प्लैनेट। अर्थ को कौन सा बोलते हैं? ब्लू प्लैनेट। और रेड प्लैनेट किसको बोलते हैं, ये तो हम अभी देखें, mars को। ग्रीनिश इसलिए क्योंकि यहाँ पे मीथेन गैस बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है इसके एटमॉस्फेयर में। यूरेनस को डिस्कवर किया गया था 1781 में सर विलियम हर्शल के द्वारा। यूरेनस सातवां प्लैनेट है सन का, अगर दूरी से बात करें कि सन से सबसे पास में कौन सा, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, तो सातवां हुआ ना। यूरेनस पहला प्लैनेट है जो कि डिस्कवर किया गया था बाय द टेलीस्कोप. इससे पहले टेलीस्कोप के द्वारा किसी को भी डिस्कवर नहीं किया जाता गया था। Uranus is the third biggest planet, पता बताया ना, पहला कौन है? जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर यूरेनस। यूरेनस बहुत कोल्ड है और इसका सरफेस टेम्परेचर 190 डिग्री सेल्सियस है माइनस, और इसमें बहुत सारे रिंग है, मैंने बताया था ना, और रिंग का नाम लिखा हुआ है, याद नहीं करना है। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, मैंने बताया था दो प्लैनेट ऐसा है, दो प्लैनेट जो घूमता कैसे है, जो घूमता है राइट टू लेफ्ट, लेकिन मतलब राइट टू लेफ्ट मतलब कहने का मतलब है ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है, ईस्ट टू वेस्ट। और दो प्लैनेट ऐसा है, देखो Uranus rotates from east to west from its axis which is opposite to the other planet except Venus, क्योंकि सारे प्लैनेट का जैसे अर्थ का क्या पता है वेस्ट टू ईस्ट मूव करता है ना ऐसे, लेकिन ये क्या करता है ईस्ट टू वेस्ट मूव करता है, ईस्ट टू वेस्ट ऐसे कुछ, ईस्ट टू वेस्ट, क्लियर। तो दो ऐसा प्लैनेट है जिसका डायरेक्शन सेम साइड में है, Uranus and Venus, Uranus and Venus, बाकी सबका क्या है वेस्ट टू ईस्ट, इन दोनों का ईस्ट टू वेस्ट। और क्या है, the axis of Uranus has large inclination so that it's appear to, देखो एक और चीज़ आपको बता दूं, अर्थ की बात करें तो अर्थ का ऑर्बिटल प्लेन ये है, और अर्थ जो ऑर्बिटल प्लेन का मतलब इस पर ऑर्बिट करता है अर्थ, और अर्थ अपने एक्सिस पे कितना झुका है, जैसे ऊपर से माने तो तो 23 एंड हाफ डिग्री, अगर हम इस ऑर्बिटल प्लेन से माने तो 66 एंड हाफ डिग्री। अगर और झुका होता और यहाँ पे होता तो लगता है ना कि सोया हुआ है, ऑलमोस्ट सोया हुआ है। तो यूरेनस सॉरी ये जो यूरेनस है कुछ ऐसा ही है, हमें लगता है कि भाई वो सोया हुआ है, तो इसको लिखा हुआ है a planet on its side, मतलब एक साइड दिखता है, पूरा प्लैनेट नहीं दिखता है। उसका नेपच्यून जो कि आठवां प्लैनेट है, उसका the temperature of the surface of Neptune remains obviously low होगा ही। Neptune is very similar to Uranus के बहुत सिमिलर है, और आ, ऐसा माना जाता है कि ये ट्विंस है। तो आपको बताना अर्थ का ट्विंस कौन सा है। नेपच्यून जो कि सराउंड किया जाता है मीथेन रिंग के द्वारा, जो कि सब जीरो टेम्परेचर पे है। और मीथेन रिंग और कहाँ पे मिलता है, यानी मीथेन किसके एटमॉस्फेयर में मिलता है भाई, मीथेन मिलता है यूरेनस के एटमॉस्फेयर में। तो मीथेन दोनों में मिला, यूरेनस में, नेपच्यून में। यूरेनस को मीथेन के कारण ही ग्रीनिश प्लैनेट बोला जाता है, या ग्रीनिश कलर का दिखता है। और प्लू प्लूटो अब प्लैनेट नहीं रहा। तो अब क्वेश्चन उठता है कि किस में इतनी हिम्मत हो जाती है कि वो सीधे किसी को पहले प्लैनेट रखता है, किसी उसके बाद नहीं। देखो क्या होता है, मान लो एग्जांपल लेते हैं, कोई कोई डेफिनेशन है, कोई डेफिनेशन है, डेफिनेशन में क्या होता है, क्राइटेरिया होता है, क्राइटेरिया। तो किसी, जैसे मान लो एग्जाम, सिंपल एग्जांपल लेते हैं कि हम मान लेते हैं कि एडल्ट का क्राइटेरिया है कि कोई एडल्ट तभी होता है जब 18 साल का होता है। क्लियर, ध्यान देना, 18 साल का होता है। और अगर हमने तो कोई बच्चा 19 साल का है, इसका मतलब एडल्ट हो गया, ठीक है। अब हम एडल्ट का क्राइटेरिया ही चेंज कर देते हैं, हम बोलते थे 20 प्लस होगा तभी एडल्ट होगा। तो इसका मतलब ये बंदा है तो है सही, हर है तो अभी, लेकिन इसको हम अब एडल्ट नहीं बोल सकते। सेम यही हुआ प्लूटो के साथ। प्लूटो पहले प्लैनेट था, आराम से हंस, आराम से खुश था, लेकिन क्या किया एक दिन इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने क्या किया, डेफिनेशन का क्राइटेरिया ही चेंज कर दिया। क्राइटेरिया टोटल 3 क्राइटेरिया होता है, उसमें से एक क्राइटेरिया होता है जिस पे प्लूटो खरा नहीं उतरा। क्राइटेरिया दो, जैसे ऐसे क्राइटेरिया होता है कि रिवॉल्व करना चाहिए, इलिप्टिकल पाथ पे रिवॉल्व करना चाहिए, और भी एक है, लेकिन एक क्राइटेरिया है, जैसे क्राइटेरिया है कि जो प्लैनेट होगा ना उसके चारों तरफ कोई डस्ट पार्टिकल या छोटे मोटे बॉडी ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब एक खाली होना चाहिए बिल्कुल भी। जैसे हमारे ऊपर एटमॉस्फेयर नहीं है, लेकिन ऐसा थोड़ी है कि छोटे मोटे बॉडी है जिससे हम हमारा एरोप्लेन टकरा सकता है या कुछ भी ऐसा, ऐसा बॉडी तो नहीं है कि छोटे छोटे मेट्रॉइड्स वगैरह तो नहीं है ना। तो प्लूटो के पास ये था, इसलिए हमने इसको ये इस ये भी एक क्राइटेरिया था, थर्ड क्राइटेरिया था, और इस क्राइटेरिया पे प्लूटो नहीं उतरा तो इसको हमने बाहर कर दिया। किसने बाहर किया? इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन। और कब किया? 2006 में, अगस्त 24 2006 में।
और यहाँ पे under the International Astronomical Union's new guideline the number of planet in the solar system has thus been reduced from nine to eight कर दिया गया ना, क्योंकि क्राइटेरिया चेंज किया, मतलब प्लैनेट के डेफिनेशन के लिए जो क्राइटेरिया होता है उसको चेंज कर दिया, तो उस क्राइटेरिया पे अब प्लूटो खरा नहीं उतरा, उसको हटाना पड़ा। अब टोटल कितने प्लैनेट है? एट प्लैनेट है। क्लियर। अब कुछ बेसिक बातें हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो प्लू-, प्लूटो जब, ध्यान देना, प्लूटो जब अब प्लैनेट नहीं रहा तो उसको किसने बोल दिया, अब उसको ड्वार्फ प्लैनेट बोलते हैं। ड्वार्फ प्लैनेट बोलने जाने लगा क्योंकि 24 अगस्त को हटा दिया, अब सितंबर में इसको ड्वार्फ प्लैनेट बोलने लगा, बोल, बोला जाने लगा। The former ninth planet was assign the asteroid name, अब नाम उसका न्यूमेरिकल डेनोमिनेशन हुआ, ये याद नहीं रखना है। कौन करता है ये याद रखता हूँ कि एस्टेरॉयड का नंबर देना हो या नाम देना हो तो देता है माइनर प्लैनेट सेंटर, जो कि ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन है, responsible for collecting data about asteroid and comet. ध्यान देना, इसका काम सिर्फ यही है, एस्टेरॉयड, कॉमेट, मेट्रॉइड्स, इन सब की बातें करना। जब, जब प्लैनेट वगैरह की बातें आती है तो सिंपल इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन आता है। प्लूटो कंपेनियन सैटेलाइट, प्लूटो का एक कंपेनियन सैटेलाइट है चारोन। प्लूटो का लार्जेस्ट moon है, प्लूटो का लार्जेस्ट moon, प्लूटो का moon कौन सा है? अगर आपको ये वर्ड आया तो आप बोल दोगे कि ये प्लूटो का moon है। जैसे निक्स एंड हाइड्रा, ये भी है पार्ट सेम सिस्टम का, और इसको अब से सेपरेट एस्टेरॉयड नंबर नहीं दिया। जैसे सिंपल मान लो कोई एस्टेरॉयड है या कोई ड्वार्फ प्लैनेट है, तो इसको हमने नाम दे दिया ए, तो इस पे, इस सिस्टम पे जो moon होगा उसको हम नहीं ऐसा नहीं बोल सकते इसको B C D B C D नहीं भाई, A one A two A three, ताकि कोई तो सिमिलरिटी हो, हमें तो पता चले हाँ इस, इसका मतलब सारा एक ही सिस्टम का पार्ट है। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब थोड़ी थोड़ी बेसिक जानकारी है, इस बेसिक जानकारी में अधिकतर हम कर ही चुके हैं, बस मैं आपको थोड़ा बता दे रहा हूँ एक एक दो चीज़। ये है नेम ऑफ द planet आठ, उसका डिस्टेंस सन से ये तो आपको पता है लेकिन याद नहीं रखना है। ऑर्बिटल पीरियड बस ये याद रखना है सबसे कम सबसे ज़्यादा किसका है। उसके बाद ऑर्बिटल पीरियड मतलब ए सन के चारों तरफ घूमने में जो टाइम लगता है, रोटेशन कि अपने एक्सिस पर रोटेट करने में जो समय लगता है, डायमीटर, डायमीटर साइज से पता चलता है, इसको बोलते हैं diameter. Mass, number of satellite, यहाँ पे एक गलत दिया हुआ है, सैटर्न का अब 82 हो गया, तो सबसे ज़्यादा किसका है सैटर्न। उसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पे आपको साइन माइनस माइनस नज़र आएगा, तो भाई रोटेशन पीरियड माइनस के इतना माइनस टाइम लगता है भाई, माइनस और प्लस क्या होता है हमेशा डायरेक्शन होते हैं। तो जब ये सब मूव करते हैं, ये, ये बाकी सारे जो पॉजिटिव वाले पॉजिटिव वाले मूव करते हैं वेस्ट टू ईस्ट, तो हमने वेस्ट टू ईस्ट को अगर पॉजिटिव मान लिया, प्लस मान लिया, तो कोई ईस्ट टू वेस्ट मूव करेगा तो हम उसको क्या बोलेंगे, माइनस, निगेटिव नहीं बोलेंगे, क्योंकि हमारे पॉजिटिव का उल्टा, तो इसलिए इसको निगेटिव बोला जाता है। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं।
यही है, डेटा आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस सबसे लार्जेस्ट बोल दो, सबसे लार्जेस्ट यहाँ पे जुपिटर पर पता चलता है थी डायमीटर में, मास में भी जुपिटर ही है। क्लियर। तो इतना ही रहने देते इस वीडियो में, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जो हमारा थोड़ा फिगर वगैरह वाला है, एस्ट्रॉयड देखेंगे और मेटेरॉइड्स, मेटेरॉइड्स और कॉमेट और फीचर क्या होता है कॉमेट के, इस, और स्टार्स देखेंगे, फैक्ट अबाउट स्टार्स देखेंगे, कॉन्स्टेलेशन देखेंगे, गैलेक्सी देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, नेबुला, और उसके बाद यहाँ से फिर उसके बाद वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो चलो, thank you, thank you so much. और आप बताओ कि आप चाहते हो कि एंशिएंट हिस्ट्री में करूँ लूसेंट का, तो आप हाँ करो, मतलब कमेंट करो, ठीक है। Thank you, thank you so much.